Hello friends, welcome to my YouTube channel Stiphan Academy में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और दोस्तों, आज हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं bscagriculture 5th semester का जो प्रीवियस ईयर का पेपर है 2021 का, इसका हम आप लोगों को टाइप और इसमें कौन-कौन से क्वेश्चन आए थे इसके बारे में हम आप लोगों को बताने वाले हैं। और इसके बारे में हम आप लोगों को बताएंगे कि ये पेपर जो होता है आप लोगों का, ये सेकंड नंबर पर होता है, मतलब पेपर सेकंड होता है। जो फर्स्ट पेपर होता है वो आपका रेनफेड एग्रीकल्चर का होता है, उसका वीडियो अपलोड हो चुका है यूट्यूब चैनल पर मेरे पर, आप लोग उसको जाकर देख सकते हैं और उसके वीडियो, उस वीडियो उसके क्वेश्चंस भी आप लोग सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए इसमें हम पेपर सेकंड है, पेपर सेकंड आपका किसका होता है, क्रॉप इंप्रूवमेंट फर्स्ट का होता है, जो कि खरीफ क्रॉप्स की होती है। ठीक है, crop improvement second first sorry. तो इसमें bscagriculture 5th semester के क्वेश्चंस होंगे जो कि हम आप लोगों को बताने वाले हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को जल्दी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करते रहिए। ठीक है, चलिए वीडियो देखते हैं। तो ये जो है आपका जो पेपर दिया गया है वो bscagriculture 5th semester का है और 2021 का दिया हुआ है पेपर। ठीक है, क्रॉप इम्प्रूवमेंट फर्स्ट का पेपर है आप लोगों का, और किसका है, मतलब खरीफ क्रॉप का आपका पेपर है। ठीक है, पेपर की जो ड्यूरेशन होता है, टाइम होता है, वो 3 घंटे दिया जाता है थ्योरेटिकल में। ठीक है, और मैक्सिमम मार्क्स जो आपके होते हैं, मतलब आपका जो पूर्णांक होता है वो 50 नंबर का होता है। ठीक है, चलिए देखते हैं इसमें क्या क्वेश्चंस दिए गए। इसका नोट जरूर पढ़ना है, मैं हर वीडियो में बताता हूँ आप लोगों को, इसके सभी नोट्स जरूर पढ़ के जाने हैं। ठीक है, तो नोट में क्या लिखा हुआ है, attempt the questions from all sections as directive, मतलब सभी खंडे खंडों से निर्देशानुसार प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ठीक है, इसमें लगभग आप लोगों को 3 खंड दिए जाते हैं, सेक्शन ए, सेक्शन बी और सेक्शन सी। ठीक है, चलिए देखते हैं सेक्शन ए। सेक्शन ए खंड आ में आप लोगों के कौन-कौन से क्वेश्चन दिए गए हैं। तो सेक्शन ए जो है आपका खंड आ, इसमें आपके very short answer type questions आप लोगों के दिए गए, अति लघु उत्तरीय प्रश्न जिन्हें कहते हैं। ठीक है, इसमें नोट क्या दिया गया, attempt all parts of question number 1 in about 100 words each, each question carries 2 marks, मतलब प्रश्न नंबर 1 के सभी भागों के उत्तर लगभग 100 शब्दों में दीजिए, प्रत्येक प्रश्न 2 अंकों का होगा। ठीक है, 100 शब्दों में लगभग देने और प्रत्येक प्रश्न आप लोगों को कितने 2 अंकों का होगा। ठीक है, चलिए देखते हैं इसमें कौन-कौन से क्वेश्चन दिए गए हैं। पहले नंबर में दिया गया है आपको short notes, write short notes on the following, मतलब जो आपको टिप्पणियां लिखनी होती हैं। ठीक है, इसमें ए नंबर में क्या दिया गया है, primary centre of primary centre of origin, प्राथमिक उत्पत्ति केंद्र के बारे में लिखना है। ठीक है, बी नंबर में दिया गया है लैंड रेसेस, मतलब लैंड रेसेस के बारे में लिखना है। अगला आपका दिया गया है सी नंबर में, सी नंबर में आप लोगों का दिया गया है जेनेटिक इरोजन, अनुवांशिक क्षरण या अपरदन किसे कहते हैं। ठीक है, डी नंबर में क्या दिया गया है, डी नंबर में हमारा दिया गया है जीन सेंचुरीज, जीन अभ्यारण्य के बारे में आप लोगों को लिखना है। ठीक है, और ये आप लोगों के 2 नंबर के क्वेश्चन, 2 नंबर आपको एक क्वेश्चन में मिलेंगे। ठीक है, सभी क्वेश्चन आप लोगों को करने हैं इसमें। अगला दिया गया है ई नंबर में क्वांटिटेटिव कैरेक्टर्स, मतलब क्वांटिटेटिव गुणात्मक लक्षण जिन्हें कहते हैं, ठीक है। एफ नंबर में दिया गया है हाइब्रिड वाइगर, हाइब्रिड वाइगर मतलब संकर ओज के बारे में आप लोगों को बताना होगा इसमें, ठीक है। अगला दिया गया है जी नंबर में पेडिग्री, पेडिग्री मेथड मतलब वंशावली मेथड जो होता है उसके बारे में आप लोगों को लिखना है। एच नंबर में क्वारंटाइन, क्वारंटाइन मतलब संगरोध होता है इसे, तो इसके बारे में आप लोगों को लिखना है, ठीक है। इस प्रकार आप लोगों को सभी क्वेश्चन करने हैं और प्रत्येक क्वेश्चन आप लोगों का दो नंबर का होगा, ठीक है। और ए नंबर आपका सेक्शन इसी प्रकार खत्म हो जाएगा। अब चलते हैं सेक्शन बी। सेक्शन बी मतलब खंड बा। खंड बा में आप लोगों का क्या दिया गया है, खंड बा है आप लोगों का। इसमें short answer type, short answer type question दिए गए, मतलब लघु उत्तरीय प्रश्न आप लोगों के दिए गए। इसका जो नोट है वो क्या पढ़ना है आप लोगों को, attempt any two questions in from this section, ठीक है। Answer each question in about three hundred, three hundred words और ईच क्वेश्चंस कैरीज फाइव मार्क्स, ठीक है। इसमें आप लोगों को क्या दिया गया है कि अटेम्प्ट एनी टू क्वेश्चंस, आप लोगों को कोई भी दो क्वेश्चंस आप लोगों को करने हैं और क्वेश्चन का जो आंसर है वो लगभग तीन सौ शब्दों में आप लोगों को देना होगा और प्रत्येक क्वेश्चन आप लोगों का पाँच नंबर का होने वाला है, ठीक है। चलिए देखते हैं इसमें कौन-कौन से हमारे क्वेश्चन दिए गए हैं। जिसमें जो क्वेश्चन दिया गया है, पहला क्वेश्चन दिया गया है discuss rice under the following heads, मतलब धान की निम्नलिखित शीर्षकों के अंतर्गत विवेचना कीजिए, मतलब ब्रीडिंग ऑब्जेक्टिव, धान के उद्देश्य कौन-कौन से हैं, ब्रीडिंग प्रजनन उद्देश्य कौन-कौन से हैं, ए नंबर में ये पूछा गया है, ठीक है। आगे देखते हैं आगे क्या दिया गया है, बी नंबर, बी नंबर में दिया गया है थ्री लाइन ब्रीडिंग सिस्टम, त्रिवंशीय प्रजनन पद्धति, इसके बारे में हमें बताना पड़ेगा। तो इसमें ये धान के बारे में पूरी आप लोगों को ए और बी दोनों सेक्शन करने होंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया है, अगला क्वेश्चन इसी प्रकार दिया गया, write notes on the following, निम्नलिखित पर टिप्पणियां लिखनी है। इसमें भी आप लोगों की टिप्पणियां पूछ दी गई हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं इसमें कौन कौन सी आप लोगों की टिप्पणियां पूछी गई। ए नंबर में पूछी गई ear to row method in maize, मतलब मक्का से भुट्टा से, मक्का में भुट्टा से पंक्ति विधि को बताना होगा, ठीक है। अगला है बी नंबर में क्या पूछा गया, breeding pro breeding procedure in pearl millet, मतलब बाजरे में प्रजनन कार्यविधि क्या होती है, इसके बारे में आप लोगों को बताना होगा। अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा क्या दिया गया है, अगला दिया गया है write about the origin cultivated species of the following, मतलब निम्नलिखित फसलों की उत्पत्ति एवं कृषि प्रजातियों के संबंध में लिखना होगा, ठीक है आप लोगों को। अब नीचे भी आपकी फसलें कौन कौन सी दी गई हैं, आपकी ए नंबर में दी गई है मेज़ मतलब मक्का की फसल, ठीक है, और बी नंबर में दी गई है पियर मिलेट मतलब बाजरे की फसल आप लोगों को दी गई। इनके संबंध में उत्पत्ति एवं कृषि प्रजातियों के बारे में लिखना है। अगला दिया गया है आप लोगों का सेक्शन बी में ही है, पांचवा नंबर क्वेश्चन क्या है, describe pedigree method of breeding, मतलब प्रजनन की वंशावली विधि का वर्णन कीजिए, मतलब प्रजनन की जो वंशावली विधि है इसका वर्णन आप लोगों को करना होगा, ठीक है। इसमें आप लोगों को इनमें से कोई भी दो क्वेश्चन अटेम्प्ट करने थे और प्रत्येक क्वेश्चन आप लोगों को कितने पाँच नंबर का बताया गया था ऊपर, ठीक है। चलिए देखते हैं अगला सेक्शन, सेक्शन सी में आते हैं। खंड सा जो है आप लोगों का सेक्शन सी, इसमें खंड सा, इसमें किस प्रकार के आप लोगों के क्वेश्चन जो पूछे गए थे वो लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन पूछे गए थे, मतलब दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पूछे गए थे, ठीक है। इसका नोट पढ़ लेते हैं। नोट में क्या दिया गया, attempt any two questions from this section, मतलब कि इसमें से इस सेक्शन से आप लोगों को कोई भी दो क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं, ठीक है। Answer each questions in about six hundred words, मतलब आंसर जो देना है वो प्रत्येक क्वेश्चन का लगभग छः सौ शब्दों में आप लोगों को देना है। Each question carries twelve marks, मतलब प्रत्येक क्वेश्चन, प्रत्येक प्रश्न के आप लोगों को बारह नंबर दिए जाएंगे, ठीक है। और आप लोगों को दो क्वेश्चन हल करने हैं तो मतलब ट्वेंटी फोर मार्क्स आप लोगों को इस सेक्शन से मिल जाएंगे। चलिए देखते हैं इसमें क्वेश्चन आप लोगों के कैसे दिए गए हैं। तो क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन के पहला क्वेश्चन क्या दिया गया है, describe the back cross method of breeding with special reference to transferring disease resistant, मतलब रोग रोधिता के स्थानांतरण के संदर्भ में प्रतीक संकरण प्रजनन विधि का वर्णन कीजिए, मतलब ठीक है, रोग रोधिता के स्थानांतरण के संबंध में प्रतीक संकरण प्रजनन विधि का वर्णन आप लोगों को डिस्क्राइब करना होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया है, अगला क्वेश्चन दिया गया है सात नंबर में, what is male sterility, write the different types of male sterility. नरबंध्यता क्या है और विभिन्न प्रकार की नरबंध्यता का उल्लेख कीजिए। मैंने आप लोगों को बताया था ये क्वेश्चन आप लोगों को अक्सर खंडों में दिए जाते हैं और आप लोग इन्हें खंड में अगर सॉल्व करेंगे तो आप लोगों को आसानी रहेगी और आप लोगों को नंबर भी इसके अच्छे मिल जाएंगे, ठीक है। तो इसमें दिया गया नरबंध्यता क्या है, सबसे पहले आप लोगों को नरबंध्यता या उसकी परिभाषा लिखनी है। दो, दो बार मैंने बताया था, इंग्लिश और हिंदी में लिखेंगे तो ज़्यादा अच्छी हो जाएगी, ठीक है। अब विभिन्न प्रकार की नरबंधता का उल्लेख कीजिए। जब नरबंधता के जो प्रकार होते हैं उसके बारे में भी आप लोगों को बता देना है, ठीक है। इस प्रकार आप लोगों का क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा आसानी से, ठीक है। आगे देखते हैं आगे क्या होगा। आगे अगला क्वेश्चन है हमारा आठ नंबर में, define centre of origin, give the list of main centres of origin with crops. उत्पत्ति केंद्र को परिभाषित कीजिए, फसलों के साथ मुख्य उत्पत्ति केंद्रों की सूची दीजिए, ठीक है। कौन किस फसल का कौन सा उत्पत्ति केंद्र होता है उसकी सूची आप लोगों को बना के देनी है और उत्पत्ति केंद्र क्या होते हैं, ठीक है, यहाँ पर क्या क्या होता है उसके बारे में आप लोगों को बताना होगा। इसके बाद देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन है write the role of the following in crop improvement, ठीक है, फॉलोइंग इन क्रॉप इम्प्रूवमेंट, फसल सुधार में निम्नलिखित का वर्णन दीजिए, ठीक है। ए नंबर में क्या है, जर्म प्लाज्म कलेक्शन, मतलब जनन द्रव्य का संग्रह करना किस प्रकार से करते हैं। नौ नंबर में आप लोगों को कई भाग में दिए गए हैं क्वेश्चन। अब बी नंबर में आते हैं इन इंड्यूस्ड म्यूटेशन, मतलब प्रेरित उत्परिवर्तन के बारे में आप लोगों को बताना होगा, ठीक है। इसी प्रकार आप लोगों को दो नंबर में ये दो भागों में दिए गए ए और बी करके इसमें आप लोगों का दिया गया है, ठीक है। दोस्तों अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लोग वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करते रहिए और चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को जल्दी सब्सक्राइब करें। और इससे पहले मैं जो फर्स्ट पेपर होता है आप लोगों का rainfed and dryland agriculture, उसका वीडियो मैं आप लोगों को बता चुका हूँ। उसका वीडियो आप लोग मेरे चैनल पर अपलोड हो चुका है और वहाँ से आप लोग उसे देख सकते हैं। इसके बाद आप लोग क्रम बाई क्रम ये वीडियो देखते रहिए और आप लोगों के लिए डेली वीडियो आप मिलते रहेंगे, ठीक है। चलिए मिलते हैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ या नेक्स्ट पेपर के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। और आप लोगों ने अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ यार चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर भी करते रहिए अपने दोस्तों के साथ, ठीक है, जिससे सभी लोगों के सभी लोगों तक ये सूचना पहुंच सके कि आप लोगों का कितना लगभग हो चुका है, कितने पेपर आप लोगों को सॉल्व कराए जा चुके हैं, ठीक है। चलिए मिलते हैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।